Anmol Srivastava, फिर से एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। आप इस वीडियो में मैं इसको थोड़ा चलाऊंगा, हालांकि नई गाड़ी है तो ज़्यादा वैसे नहीं चलाऊंगा, एक नॉर्मल जैसे आ, सिटी में जैसे आदमी चलाता है बिल्कुल वैसे ही चलाऊंगा। तो अब देखो बैठ चढ़ना है अगर आपको तो यहाँ पे आपको पैर रखना पड़ेगा, इसको पकड़ के तब आप ऐसे बैठो।
All you've got, if you're prepared to break the silence, I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how?
Door का थर्ड तो बहुत मजबूत है, मतलब फीलिंग मजबूत वाली आती है कि हाँ मजबूत गाड़ी है। बाकी ये इसका कुछ ऐसा, आप देखो दिखा, ये देखो दिखा, ठीक है। अब स्टीयरिंग भी मेरे हिसाब से, और दूसरी चीज़ ये देखो आई लेवल से आप देखो तो यहाँ पे बोनट आपको पूरा दिखता है, ठीक है। Safari में भी आपको बोनट पूरा दिखता है, XUV में भी बोनट पूरा दिखता है, लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि फॉर्च्यूनर के जैसे फॉर्च्यूनर के कंपैरिजन में आप बोल सकते हो अच्छा खासा आपको जो है बोनट दिख रहा है, तो ये चीज़ अच्छी लगी। चलो अब बात करते हैं अंदर से, आप देख लो ये कुछ ऐसा है, ठीक है। तो अब हम इसको चलाते हैं। तो सबसे पहले इसका क्लच का थ्रो, ठीक है, लाइट है, लेकिन डीजल के हिसाब से, जैसे मैं मेरी मुझे पेट्रोल गाड़ी की आदत है तो पेट्रोल गाड़ी के हिसाब से जो है वो थोड़ा सा हार्ड लगता है, लेकिन डीजल गाड़ी के हिसाब से ठीक है। बाकी हैंड ब्रेक्स डाउन, अब चलाते हैं। और जो है स्टीयरिंग बहुत लाइट है, बहुत अच्छा स्टीयरिंग है, मतलब लाइट स्टीयरिंग आपको मिल जाती है इसमें। इधर से ही निकल लेते हैं और फर्स्ट गियर पे देखते हैं कि बिना एक्सीलेटर पे पैर दिए कितनी जाती है, जाती भी है कि नहीं, चल तो रही है। लगभग एक दो तीन चार, लगभग आठ नौ की स्पीड पे है फर्स्ट गियर पे, अगर हम बिना एक्सीलेटर के चलते हैं। देखो धीरे धीरे क्रॉलिंग क्रॉलिंग कर रही है और जो है फर्स्ट गियर पे, क्योंकि यहाँ पे देखो कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि हम इसको भगाएं और पूरा देखें, ठीक है। भगाने से कोई फ़ायदा भी नहीं है क्योंकि नई गाड़ी है, जित नई गाड़ी को आप जितना आराम से चलाओगे उतना ही अच्छा आपको इंजन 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 रिस्पॉन्स बाद में मिलेगा, ठीक है। अब सेकंड गियर, ये देखो सेकंड गियर पे पूरी उठती है बिना एक्सीलेटर के। भाई साहब देखो एक्सीलेटर छोड़ दिया, ये लगभग देखो अट्ठारह उन्नीस अट्ठारह अट्ठारह के आसपास जाती है, देखो अट्ठारह के आसपास चली जाती है। तो ये भी ठीक है सेकंड गियर के हिसाब से। मतलब ये है कि अगर हम चौथा पांचवा गियर लगाएं और ये जो अगर पचास पचास साठ के आसपास भी चली जाती है तो क्रूज़ कंट्रोल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, आराम से। और हॉर्न इसका ऐसे बढ़िया है, टर्न भी ठीक लेती है और ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ा सा है ज़्यादा तो थोड़ा सा बॉडी रोल तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, तो उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। तीसरा गियर मारते देखते हैं उठती है कि नहीं, उठ तो गई भाई साहब, टॉर्क अच्छा खासा है। ओहो ओहो, देखा अपने आप ही कवर करती है। और थर्ड गियर में बीस की स्पीड मेंटेन कर लेती है। अब देखना यहाँ पे देखो, बिना एक्सीलेटर पे भाई छोड़े है, एक्सीलेटर छोड़ दिया मैंने, बीस की स्पीड तीसरे गियर पे मेंटेन कर लिया। और क्या चाहिए, तुरंत उठाती है फिर अपने आप डाउन भी कर देती है। ये देखो चौथा, भाई साहब अपने आप चालीस तक ले गई, देख सकते हो अपने आप चालीस तक जो है ये ले गई, बंद हो गई। देखा, मतलब ये है चौथे पे अगर आप ब्रेक मार के इसको बीस और तीस की स्पीड पे अगर उठाओगे तो थोड़ा सा स्ट्रगल करेगी, हो सकता है बंद भी हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि मतलब थर्ड गियर से ज़्यादा आप ब्रेक पे इसको आप वो ना करो, ठीक है। और जैसे आप डोर ओपन करते हो तो ये चीज़ यहाँ पे साइन आ जाता है। और बाकी अगर हम बात करें इसके परफॉर्मेंस की, देखो जैसा कि मतलब स्पीड बढ़ाओ तो स्पीड बढ़ती है, गियर मारो, गियर मारने के बाद में अगर जैसे मान लो मैंने फर्स्ट गियर डाला, ठीक है, तो पहले बहुत तेज़ उठाएगी, बहुत तेज़ उठाने के बाद में फिर अपने आप उसको डाउन कर देगी, ठीक, उसको डाउन कर देगी। फिर जैसे जैसे सेकंड गियर मारोगे तो सेकंड गियर मारोगे, क्लच आप एक्सीलेटर पे पैर बिल्कुल नहीं रखोगे तो भी उठाएगी, बहुत तेज़ उठाएगी, उसके बाद में फिर जो है नीचे डाउन कर देगी नॉर्मल स्पीड पे, जितनी स्पीड पे चलनी चाहिए। मतलब जो है थर्ड गियर में ये बीस तक की स्पीड तक जाती है। और चौथे गियर, जब जब चौथा गियर मारते हो, चौथा गियर मारते ही ये जो है बहुत तेज़ उठती है चालीस तक, चालीस तक उठेगी, उसके बाद में फिर जो है डाउन आ जाएगी पैंतीस तक, पैंतीस छत्तीस ऐसे आ जाती है, ठीक। उसके बाद में फिर अगर आप पाँच, यहाँ पे इत, इतना लंबा रास्ता नहीं है कि मैं जो है पाँचवा छठा गियर ये सब मारूँ और भगाऊँ, क्योंकि देखो रास्ता नहीं है यहाँ पे, है ना उतना। तो एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए अगर आप मतलब शहर में चलते हो तो शहर में ये है आपको दिक्कत नहीं है। एक बार आपने अगर आप थर्ड गियर में भी चल रहे हो तो आराम से उठा सकते हो इसको ब्रेक मारने के बाद में। हालांकि बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक है तो आपको फर्स्ट गियर सेकंड गियर ही लगाना पड़ेगा, उसके उससे नीचे आप नहीं। बाकी एवरेज स्पीड देखो और ट्रिप ए है तो मतलब डिस्टेंस भी अच्छा खासा कवर कर लिया है। और जो है मतलब कह सकते हो एवरेज भी ठीक निकाल सकती है अगर आप इसको आराम से चलाते हो 2000 आरपीएम के नीचे, तो स्पीड भी आपको अच्छे से निकालेगी, ठीक है। मतलब यही था ड्राइव रिव्यू। पावरफुल गाड़ी है, मतलब जो है ऊंचा बैठते हो, मतलब देख लो बिल्कुल, मतलब ऐसा लगता है फॉर्च्यूनर वॉर्च्यूनर पता नहीं कहाँ, फॉर्च्यूनर वॉर्च्यूनर सब बेकार है, मतलब बहुत ऊंची गाड़ी लगती है। चलाने में पूरा फील आता है, ऊंचा बैठते हो आप, मतलब ऐसा लगता है कि कहाँ आप ट्रक पे बैठे हो, कहाँ बैठे हो, तो ये चीज़ है। और मतलब एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए, जैसे मेरे पास पेट्रोल गाड़ी है, तो पेट्रोल गाड़ी के हिसाब से अगर मैं बात करूं, क्लच हल्का सा हार्ड है, लेकिन कोई बात नहीं, डीजल गाड़ी के हिसाब से वो परफेक्ट है क्लच। जैसे जैसे चलेगी तो वैसे वैसे हो सकता है थोड़ा और हार्ड हो, मैं ये नहीं कह रहा कि क्लच इसका लाइट रहेगा, लेकिन इंजन रिफाइनमेंट बहुत ज़्यादा है। अगर गाड़ी स्टार्ट भी कर दोगे तो उतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं होगी जैसे पेट्रोल गाड़ी में होती है। मतलब ऐसा लगेगा कि क्या पेट्रोल गाड़ी है, और लेकिन है डीजल। डीजल गाड़ी के हिसाब से इसकी रिफाइनमेंट Mahindra ने बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट किया है, मतलब गाड़ी के हिसाब से रिफाइनमेंट बहुत अच्छी गई है, ठीक। बाकी इसमें एक चीज़ है जो, जो स्कॉर्पियो क्लासिक आती है उसमें अगर आप बोनट खोलते हो तो जो है वो उसमें हाइड्रोलिक स्ट्रट्स दिए हुए हैं, इसमें आपको हाइड्रोलिक स्ट्रट्स नहीं दिए हैं, ठीक है। इसमें आपको उठा के डंडा लगाना पड़ेगा तभी इसको रोकोगे, क्योंकि और इसका वेट भी अच्छा खासा वेट है, ठीक है, वेट है, मजबूत गाड़ी है, तो ये चीज़ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye, drive safe. उम्मीद है आप गाड़ी ले रहे हैं तो सीट बेल्ट ज़रूर पहनेंगे, सीट बेल्ट ज़रूर पहनिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye, drive safe.